खरगोन जिले में रविवार को झिरन्या के काठोरा गांव सहित जिले के कई गांवों में हुई बेमौसम तेज बारिश और ओलावृष्टि के बाद आज कलेक्टर शिवराजसिंह वर्मा ने प्रभावित क्षेत्रों में फसल का निरीक्षण कर किसानों से मुलाकात की।
कलेक्टर वर्मा ने मीडिया से चर्चा में दावा किया है कि जिले में फसलों का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है। तेज बारिश के बाद पानी बरसने के बाद बहकर निकल गया है। अधिकांश फसल की कटाई हो गई थी। नुकसान का आकलन के लिए सभी जगह राजस्व अमला सर्वे के लिए तैनात है। झिरन्या के काठोरा और उसके आसपास ओलावृष्टि और बर्फबारी से फसल कट जाने और ड्राई इलाका होने से फसलों को नुकसान नहीं हुआ है। उल्लेखनीय है कि रविवार को बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से झिरन्या के काठोरा और आसपास कश्मीर जैसा नजारा देखा गया था। जमीन, सड़क, खलियान हर जगह सफेद चादर बिछ गई थी। पहली बार गर्मी के लिए प्रसिद्ध इलाके में भीषण ओलावृष्टि हुई थी। Bureau report, Khargone.
है। ये ग्राम पंचायत काकोड़ा, तहसील झिरन्या, जिला खरगोन में आज बारह बारह बजे के समय पे इतना गार गिरा है कि पूरा की पूरा जंगल ये ऐसा कभी भविष्य में गार नहीं गिरी, ऐसा पूरी की पूरी जमीन ढिग गई है। बहुत नुकसान भी हुआ है घरों के, कौलू के। ऐसा ये।
जो प्राकृतिक आपदा आई है, फसल प्रभावित हुई थी, आपने खुद मौके पर निरीक्षण करने पहुंचे थे।
कल जो खरगोन में कई गांव में तेज बारिश हुई थी और झिरन्या में ओला भी गिरे थे, तो वास्तव में कितना क्या नुकसान हुआ किसानों का, इसका मौका देखने मैं भी गया था। बरूद जो थाना है उसके पास में गांव में भी, दो गांव में मैंने गया जाकर देखा था। तेज़ बारिश हुई है परंतु बहुत ज़्यादा नुकसान की स्थिति नहीं है क्योंकि पानी बरस के निकल गया है और गेहूँ पहले कुछ कट गया, कुछ अभी गेहूँ खड़ा हुआ है, कुछ कटा हुआ पड़ा हुआ है। जो शासन के क्राइटेरिया उसके तहत में टीम भी गांव में तैनात की गई है, वो खेत के जाकर देख रही हैं और जो भी शासन के क्राइटेरिया में नुकसान की स्थिति फिलहाल तो बनने बनती नहीं दिख रही है क्योंकि पच्चीस परसेंट ज़्यादा नुकसान होता है तो ही उसको मुआवजा बनता है। और झिरन्या जो तहसील है, झिरन्या तहसील में चूँकि ओलावृष्टि बहुत ज़्यादा हुई है परंतु वहाँ पर फसल मौके पर नहीं है। पहले से ड्राई एरिया था, फसलें कट चुकी हैं, तो वहाँ पर कोई नुकसान की स्थिति नहीं बननी बन रही है। तो जो भी है पूरे ज़िले में जो पानी से जो कहीं नुकसान होने की संभावना है उसमें रेवेन्यू की टीम भी आज सभी जगह गई है और डिटेल रिपोर्ट उसकी बुलाई जाएगी और उसमें ऐसा लगता है कि ज़्यादा नुकसान हुआ तो उनको किसानों को जो नियम से पात्रता जो मुआवजे की बनेगी वो दिया जाएगा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।